खबर बेतिया से हैं जहां सिक्षा के मंदिर में एक सिक्षक की हैवानियत देखने को मिली है सिक्षक ने पाचवी क्लास के छात्र को इतना बेरहमी से पीटा कि वो अब GMCH में भरती हो गया है उसका इलाज चल रहा है घटना चनपटिया प्रखंड के लालगड के बुनियादी विद्याले की है परिजनों ने आरोप लगाए कि सिक्षक राजेस कुमार राय के द्वारा धरिंदगी की गई है बच्यों के विवाद में सिक्षक के छात्र की पिठाई की सूष्णा पर छात्र के परिजन स्कूल पहँचे और हंगामा हो गया मोगे पर मुवस्ल थाना पुलिस पहुँची और बच्चे को अस्पताल पहुँचाया वहीं आरोपी सिक्षक को हिरासत में लेकर ठाने लाई और मामले की जाज की जा रही है घायल छातर अजीत कुमार और अपने सैपाटियों के साथ खेल लहा था परिजन बता रहे हैं कि आख मिचौली खेल हो रही थी तबी एक छातर सोचाले में छुप गया और बाहर से अजीत ने बंद कर दिया ये गलती अजीत भारी पड़ गई और सिक्षक ने अजीत को पिटते समय हैवानियत और दरिंदिगी की सभी हदे पार कर दी पांचवी क्लास के मासूम की इतनी पिटाई की गई कि अब GMCH में इलाज रथ है लेकिन इस्थानिये लोगों में सिक्षक के स्कूकृत को लेकर आक्रोज है इसको बाद में चल गया और भार करने को लिए तो बोड़ा को आई लगा इस पूल में अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें सब्स्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें